मांसी थाना अध्यक्ष कपिल देव कुमार और A.S.I. वेदानन्जा को निगरानी की टीम ने बुधवार की सुबह घूस लेते रंगे हाथ गिरफतार कर लिया राप सूचना के अनुसार मांसी थाना श्यत्र अंध्रगत खुटिया निवासी सचिदानन सिंग के पुत्र कुमार गरों का मांसी बजार में पनीर का दुकान था जिसके संचालन के लिए थाना ध्यक्ष और एसाई द्वारा मांसी ग्रूप से रुपए की मांगी जाती थी जिसके शिकायत गरों ने निगरानी से की थी शिकायत मिले पर निगरानी की टीम ने आज जाल बिछाया और दोनों घूस लेते रंगे हाथ पकड़े गए आपको बता देगी एसाई को निगरानी की टीम ने मांसी थाना के पास एने चिकतिस पर ग्यारह हजार रुपए घूस लेते रंगे हाथ पकड़ा है वही थाना ध्यक्ष को थाना परिसर में ही टीम ने पाँच हजार रुपए लेते तबोच लिया पटना से आई निगरानी की टीम में पूलिस निरिक्षक उदर्शंकर, संजीव कुमार, विजय कुमार, भीम सिंग, प्रितुंजय कुमार, वैजनाज शर्मा, मंडल जी सहित आठ सदस्तिय टीम थी जिसमें आठ सदस्त थे, आज चिनांग, बाइश दू शत्रव को करिम नोग जे, अज़े लेज़, जमदार वेदानन ज्हाको, व्याराजा रुपया रिष्वत लेते ही हुए पगड़ा जया, पगड़ने के वादता सब्स्याप्ति लेते हुए पगड़ादी पगड़ा कि यहाँ संपर्क करने के लिए बादिवर सत्यापन करता को भेला गया, उसके बाद थाना परवारी द्वारा पाच हेजार रुपया रिष्वत लिए और लेकर टेबल के ओपर किताब सद्दाब दिये लाइज सेटीज के लिए खगड़िया से मनिश कुमार के रिपोर्ट